क्लास एक नए वीडियो में फिर से हम आप लोग को स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोग बिल्कुल अच्छे होंगे और अच्छे ही रहना चाहिए। तो आज फिर हम एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हो गए हैं और ये आपका आज का वीडियो होने वाला है इतिहास का फोर्थ चैप्टर, बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए, जिससे हमने कुल 66 ऑब्जेक्टिव प्रश्न लेकर आया जो 2024 के बोर्ड एग्जाम में आप लोग के लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होगा। चैप्टर का नाम है विचार, विश्वास और इमारतें, यानी संस्कृत सांस्कृतिक विकास। ये फोर्थ चैप्टर है आपका इतिहास का, जो एंशिएंट हिस्ट्री यानी प्राचीन इतिहास का यह चौथा चैप्टर, और ये एंशिएंट हिस्ट्री का लास्ट चैप्टर होगा, जिसमें से हम आप लोग के कुल जैसे कि बताया कि इतना क्वेश्चन को हम इसमें अध्ययन करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें से पहला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि हिंदू परंपरा में मोक्ष प्राप्ति का मार्ग है। तो हिंदू परंपरा में मोक्ष प्राप्ति का मार्ग क्या है? तो भक्ति मार्ग है। क्या मार्ग है? भक्ति मार्ग। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि प्रमुख चिंतक और सुकरात, प्लेटो, अरस्तु का उद्भव कहाँ हुआ? यानी बताना इसमें सुकरात का और प्लेटो का और अरस्तु का, यह एक प्रमुख चिंतक थे, इनका उद्भव कहाँ हुआ? तो इसका उद्भव हुआ कहाँ? यूनान में। कहाँ हुआ? यूनान। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि समकालीन बौद्ध ग्रंथों में कितने संप्रदायों का चिंतन परंपराओं को उल्लेख मिलता है? तो कितना मिलता है? तो चौंसठ। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? चौंसठ परंपराओं संप्रदायों का चिंतन परंपराओं का उल्लेख मिलता है। चौथा नंबर क्वेश्चन हो गया ये। चौथा नंबर देखते हैं, कहता है इसमें कि जैन परंपरा के अनुसार महावीर के पहले कितने शिक्षक हो चुके थे जिन्हें तीर्थंकर कहा गया? यानी महावीर के पहले कुल कितने तीर्थंकर थे? तो वो थे तेईस तीर्थंकर और महावीर चौबीसवें तीर्थंकर थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? यानी जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? तो ऋषभदेव थे। कौन थे? ऋषभदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है जैन धर्म श्वेतांबर एवं दिगंबर संप्रदाय में कहाँ की सभा में विभक्त हो गया? यानी जैन धर्म और दिगंबर, जैन धर्म का जो श्वेतांबर और दिगंबर है वो दो भागों में बट गया था, कहाँ क्या थी में? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पाटलिपुत्र के, पाटलिपुत्र में जब सभा हुआ था तो वहाँ पे श्वेतांबर और दिगंबर में जैन धर्म दो भागों में बट गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है कि ये ऋग्वैदिक, ऋग्वैदिक आर्यों के सबसे प्रमुख देवता कौन था? ऋग्वैदिक आर्यों के सबसे प्रमुख देवता कौन था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इंद्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा सही आंसर? इंद्र इनका प्रमुख देवता था। आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, कहता है इसमें से कि महावीर स्वामी का माता का नाम क्या था? तो महावीर स्वामी के माता का नाम क्या था? तो यह आपको पता है, महावीर स्वामी के माता का नाम था त्रिशाला। क्या नाम? त्रिशाला। नाइन नंबर क्वेश्चन कहता है कि किसी भी, किसे विष्णु का अवतार माना जाता है? तो किसे विष्णु का अवतार माना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बुध को। किसको? बुध को। किसका हो जाएगा? बुध को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दस नंबर क्वेश्चन कहता है कि किस मंदिर में शेषनाग पर लेटी हुई विष्णु की प्रतिमा है? तो किस मंदिर में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा देवगढ़ मंदिर। कौन मंदिर? देवगढ़ मंदिर। ये कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, कहता है गौतम बुद्ध ने बौद्ध संघ की स्थापना कहाँ किया?
गौतम बुद्ध ने बौद्ध संघ की स्थापना कहाँ किया? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सारनाथ में। कहाँ? सारनाथ। सारनाथ कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश में। इन्होंने इसके बाद देखते हैं बारह बारह नंबर क्वेश्चन कहता है कि अंतिम बौद्ध संगीति किसके समय में हुआ था? अंतिम बौद्ध संगीति किसके समय में हुआ? तो अंतिम बौद्ध संगीति हुआ था आपका कनिष्क के शासनकाल में। और यह कहाँ हुआ था? जम्मू कश्मीर के कुंडल, कुंडलवन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है बौद्ध ग्रंथ, बौद्ध, बौद्धों के लिए सबसे पवित्र स्थल क्या है? बौद्धों के लिए सबसे पवित्र स्थल क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका स्तूप। क्या है? स्तूप। क्या हो जाएगा? स्तूप। चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि बौद्ध भिक्षुओं के निवास के लिए किसका निर्माण करवाया जाता था? तो किसका निर्माण करवाया जाता था? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका विहारों का। किसका निर्माण? विहारों का। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ? तो चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था प्रथम शताब्दी में। कहाँ? तो यह हुआ था आपका श्रीनगर जम्मू कश्मीर में। सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है कि महावीर का बचपन का नाम क्या था? महावीर जी का बचपन का नाम था वर्धमान। क्या था? बचपन का नाम वर्धमान था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सत्रह नंबर कहता है गौतम बुद्ध को ज्ञान किस नदी के किनारे प्राप्त हुआ था या मिला था? तो किस नदी के किनारे? तो निरंजना नदी के किनारे गया जिला में यह पड़ता है और बोध गया के बोध गया में हुआ था। बोध गया को प्राचीन नाम क्या था? उरुवेला। अठारह नंबर क्वेश्चन कहता है इसमें अठारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? अठारह नंबर क्वेश्चन कहता है गौतम बुद्ध के माता का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध के माता का नाम था माया देवी। क्या नाम था? माया देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है कि महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ? महावीर का जन्म कब हुआ? तो महावीर जी का जन्म हुआ था 540 ईसा पूर्व में और जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक थे और चौबीसवें तीर्थंकर थे महावीर। बीस नंबर क्वेश्चन कहता है महात्मा बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। इनका बचपन के नाम था सिद्धार्थ। गौतम बुद्ध का मृत्यु कब हुआ था ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो गौतम बुद्ध की मृत्यु हुआ था क्या? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में मृत्यु हुआ था, यानी अस्सी वर्ष की उम्र तक ये जीवित रहे। बाईस नंबर क्वेश्चन कहता है कि प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? तो प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुआ था? तो राजगीर में। कहाँ हुआ था? राजगीर में। और शासक कौन था? अजातशत्रु। इस समय कब हुआ था? तो तीन चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहता है कि सांची का स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो सांची का स्तूप किस धर्म से? तो बौद्ध धर्म से। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, कहता है कि चौथी बौद्ध संगीति यानी चौथी बौद्ध परिषद किस शासक के काल में हुआ? तो कनिष्क के शासन काल में। किसके? कनिष्क के शासन काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है स्तूप का संबंध किस धर्म से? स्तूप का संबंध बौद्ध धर्म से। इसका सही आंसर हो जाएगा। छब्बीस नंबर की त्रिपिटक साहित्य है, त्रिपिटक है तो किससे? तो बौद्ध धर्म का त्रिपिटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें कहता है कि महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुआ? तो कहाँ हुआ था ज्ञान की प्राप्ति? बोध गया में हुआ था। कहाँ? बोध गया, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर की श्वेतांबर और दिगंबर संबंध किस धर्म से है? श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से? तो जैन धर्म, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। उनतीस नंबर के देखिए, हीनयान और महायान संप्रदाय किस धर्म से संबंधित है? तो हीनयान और महायान बौद्ध धर्म से संबंधित है, क्योंकि बौद्ध धर्म दो भाग में बट गया था, हीन और महायान।
तीस नंबर क्वेश्चन कहता है तलवंडी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? तो तलवंडी में हुआ था गुरु नानक जी का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था और यह वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है, जिसको गुरु नानकाना साहब के नाम से जानते हैं। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन कहता है इसमें कि बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक की रचना हुई है महात्मा बुद्ध की जन्म से पहले या महात्मा बुद्ध के निवारण के बाद या महात्मा बुद्ध के जीवन के काल या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा महात्मा बुद्ध के निवारण प्राप्त के बाद। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, यानी मरने के बाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है कि सुत विभाग और खन और खंधाका परिवार ये तीन भाग है, तो किसका ये भाग है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका विनय पिटक। किसका? विनय पिटक। विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक, ये बौद्ध धर्म के ग्रंथ का नाम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है इसमें निम्न में से किस वेद में दस मंडल और दस सौ अट्ठाईस सूक्त और दस हज़ार पाँच सौ अस्सी रचनाएं हैं? तो किस मंडल की बात कर रहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद, तो ऋग्वेद हो जाएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांतों में नया सिद्धांत क्या जोड़ा? तो पार्श्वनाथ के द्वारा जोड़ा गया सिद्धांत क्या है? तो महावीर पार्श्वनाथ जो दिए थे चतुरायन धर्म दिए थे, जबकि उसमें एक और जोड़ दिए थे महावीर, तो क्या जोड़े थे? तो ब्रह्मचर्य को जोड़े थे और इसे पंचा पंचधर्म कहते हैं। चलिए पैंतीस नंबर की जो देखते हैं, कहता है पैंतीस नंबर की कौन सा उपनिवेशद कौन सा उपनिषद अर्थवेद से संबंधित नहीं है? तो कौन सा उपनिषद अर्थवेद से संबंधित नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, श्वेत, क्या हो जाएगा? श्वेतावतर उपनिषद, ये उपनिषद नहीं है। इसके बाद आत्मा का पुनर्जन्म मुख्य विषय है, आत्मा का पुनर्जन्म मुख्य विषय है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? कौशिकी उपनिषद का, कौशिकी उपनिषद का। तैंतीस हो गया। सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सैंतीस नंबर क्वेश्चन कहता है कि भगवान बुद्ध ने, भगवान बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग में कौन सा सिद्धांत नहीं है? तो कौन सा सिद्धांत नहीं है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सम्यक चरित्र नहीं है, सम्यक चरित्र नहीं है, सम्यक चरित्र इसका नहीं होगा आंसर बिल्कुल। इसके बाद देखते हैं, कहता है प्रारंभिक बौद्धिक बौद्ध धार्मिक ग्रंथ किस भाषा में लिखी गई थी? तो पाली भाषा में। किस भाषा में? पाली भाषा में। इसके बाद उनचालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि बुद्ध के उपदेशों का संकलन है, बुद्ध के उपदेशों का संकलन किस में है? किस में है आपको बताना है, तो किस में होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सुत्त पिटक में। बुद्ध के उपदेश किस पिटक में है? सुत्त पिटक में। चालीस नंबर क्वेश्चन कहता है बुद्ध का सारनाथ में दिया गया प्रथम प्रवचन क्या कहलाया? यानी पहला जो उपदेश दिया गया वो क्या कहलाया? तो यह कहलाया धर्म चक्र परिवर्तन। क्या कहलाया था? धर्म चक्र परिवर्तन। जब गौतम बुद्ध ज्ञान की प्राप्ति हुआ था तो सबसे पहला उपदेश उन्होंने सारनाथ में दिया था। उनका सबसे प्रिय शिष्य आनंद था जिन्हें दिया था।
इकतालीस नंबर क्वेश्चन कहता है महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ। महापरिनिर्वाण का मतलब मृत्यु उनका कहाँ हुआ था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा कुशीनगर। कुशीनगर उत्तर प्रदेश में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है कि बौद्ध मत और जैन मत का उदय हुआ कैवीं शताब्दी में हुआ? तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में, दूसरी या पांचवी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जैन धर्म और बौद्ध धर्म का उदय हुआ था। तैंतालीस नंबर के जो निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ अलौकिक जनपदों के मौजूद होने का उल्लेख करता है? तो इसमें से क्या हो जाएगा? सूत पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका अभिधम्म पिटक। अभिधम्म पिटक में लिखा गया है कि ग्रंथ अलौकिक जनपदों में मौजूद होते थे। इसके बाद चौवालीस नंबर की देखिए क्या कह रहा है, कहता है बौद्ध ग्रंथ में बुद्ध के समय कितने जनपदों मौजूद होने का उल्लेख किया गया है? गौतम बुद्ध के ग्रंथ के अनुसार कितने जनपद होने का उल्लेख किया गया है? तो सोलह जनपद। कितने? सोलह जनपद। और गौतम बुद्ध के द्वारा बनाए गए बौद्ध ग्रंथ वह कौन सा है जिसमें सोलह महाजनपदों का जिक्र किया गया है? तो अंगुत्तर निकाय ग्रंथ है। कौन सा? अंगुत्तर निकाय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है बौद्ध साहित्य में छह महानगरों का संदर्भ आता है, इनमें से कौन उसमें शामिल नहीं है? तो इनमें से कौन उसमें शामिल नहीं है? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा काशी और श्रावस्ती। काशी और श्रावस्ती ऑप्शन बीस का बिल्कुल सही आंसर होगा। ऋग्वेद कालीन लोग किसकी पूजा करते थे? ऋग्वैदिक काल में किसकी पूजा होती थी? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका प्रकृति की। किसकी? प्रकृति की। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर वैदिक काल के अंत तक किसकी पूजा होने लगी? उत्तर वैदिक काल के अंत तक किसकी पूजा होने लगी थी? इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Brahma Vishnu. Brahma Vishnu Mahesh का पूजा होने लगा था। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कहता है कि बुद्ध चरित्र के रचनाकार किसने किया? तो बुद्ध चरित्र किसने लिखा? तो बुद्ध चरित्र का लिखा कौन है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अश्वघोष ने बुद्ध चरित्र लिखा। चाणक्य ने अर्थशास्त्र लिखा। अभिज्ञान शकुंतलम तुलसीदास ने लिखा। उन्नीस नंबर का उनचास नंबर का कहता है सांची मध्य प्रदेश के किस जिले में है? सांची का स्तूप मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो रायसेन जिला में। किस जिला में? रायसेन जिला में। रायसेन की पहाड़ी भी है। पचास नंबर की देखते हैं, निम्नलिखित में से गौतम बुद्ध के शिष्य थे। गौतम बुद्ध के कौन शिष्य था? आनंद, उपाली, कश्यप, सरिपुत्र और भद्रालय। तो इनमें से सभी सभी क्या थे? इनका शिष्य थे। गौतम बुद्ध का सभी पांच को शिष्य था। इनमें से सबसे प्रिय शिष्य था आपका आनंद। इक्यावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, कहता है कि इसमें कि इक्यावन नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि कुंडलवन, कुंडलवन कश्मीर में चतुर्थ बौद्ध संगीति के समय शासक कौन था? तो कौन था शासक? तो कनिष्क था। कौन? कनिष्क। इसका सही आंसर होगा। आइए बावन नंबर क्वेश्चन कहता है कि संलेखन, संलेखन द्वारा मृत्यु का विधान किस धर्म में है? संलेखन के द्वारा मृत्यु प्राप्त होता है किस विधि, किस धर्म में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका जैन धर्म में। किस धर्म में? जैन धर्म में। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु संलेखना विधि के द्वारा ही हुआ था। इसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तिरपन नंबर कहता है कि नाथ मुनि का संबंध किससे है? नाथ मुनि का संबंध किससे होगा? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा कि नाथ मुनि का संबंध आपका हो जाएगा वैष्णव धर्म से। किससे? वैष्णव धर्म से। किससे? वैष्णव धर्म से हो जाएगा।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहते हैं कालिदास, भवभूति, संबंधु, सुबंधु, बाणभट्ट आदि किस धर्म के अनुयायी थे? चौवन नंबर क्वेश्चन में ये सभी किन धर्म के थे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका भी सही आंसर होगा शैव धर्म। किसका? शैव धर्म होगा। अपार सुंदर मूर्ति नंदन का संबंध किस धर्म से है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पचपन नंबर का आंसर हो जाएगा आपका शैव मत। कौन सा? शैव मत हो जाएगा इसका, शैव मत, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर। छप्पन नंबर कहता है भवभूति के मालती माधव में किस संप्रदाय का उल्लेख मिलता है? भवभूति के मालती माधव के में किस संप्रदाय का उल्लेख मिलता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका कपालिक। क्या हो जाएगा? कपालिक में। अंठावन नंबर क्वेश्चन कहता है कि बीस वीर शैव यानी लिंगायत, लिंगायत आंदोलन का जनक कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बासवाना। कौन था? बासवाना। बासवाना लिंगायत संप्रदाय को मानने से पहले वह जैन धर्म के अथी था, वो जैन धर्म को मानने वाला था। बौद्ध परंपरा ने अशोक ने कितने स्तूपों को बनवाया था? तो अशोक ने कितने स्तूप? चौरासी हजार स्तूपों को अशोक ने बनाया था। अशोक किस वंश का शासक था? तो मौर्य वंश का सबसे प्रतापी शासक था। साठ नंबर क्वेश्चन कहता है कि हीनयानी पुस्तक किस भाषा में लिखी गई थी? यानी हीनयानी पुस्तक किस भाषा में था? तो पाली भाषा में, क्योंकि गौतम बुद्ध का जो धर्म था बौद्ध धर्म की भाषा का था, तो वह पाली भाषा का था। चलिए इकसठ नंबर का था, महावीर का जन्म हुआ था। महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो कुंडलवन वैशाली में हुआ था। कुंडलवन वैशाली जिला में हुआ था। बासठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था सिद्धार्थ। क्या नाम था गौतम बुद्ध के बचपन का नाम? सिद्धार्थ था। उसके बाद देखिए तिरसठ नंबर का था, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ? तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा पाटलिपुत्र में किया गया था। कहाँ? पाटलिपुत्र में किया गया था। पाटलिपुत्र का स्थापना कौन किया, ये पहले वीडियो में हम बता दिए, आप नहीं देखे तो वीडियो को जरूर देख ले। उसमें बताए हम कि हर्यक वंश के कौन राजा था जिन्होंने किया था। इसके बाद चौंसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, कहता है इसमें कि महात्मा बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ है? महात्मा बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ है? तो कपिल वस्तु। कहाँ? कपिल वस्तु में हुआ था। इसके बाद पैंसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, महावीर स्वामी की पुत्री अनुयोजा प्रियदर्शनी का विवाह किससे हुआ? तो जामिल से हुआ था। और महावीर जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक और चौबीसवें तीर्थंकर जिनका दामाद था जामिल, उनका बेटी का नाम था प्रियदर्शना। चलिए फोर्थ चैप्टर का ये लास्ट ऑब्जेक्टिव प्रश्न होगा सिक्सटी सिक्सवा। तो ये जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? तो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी थे, महावीर स्वामी। तो ये था आपका टोटल के टोटल छियासठ ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो आपको बेहद महत्वपूर्ण साबित होगा बोर्ड में। आप पूरा वीडियो को फिर से जरूर देखें और इसमें से अधिकतर क्वेश्चन आपका बोर्ड में पूछा जाता है। आई होप ये वीडियो से आपको कुछ सीखने के लिए मिला होगा। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करें ताकि उनको भी दो हज़ार चौबीस में बोर्ड का एग्जाम देने में ऑब्जेक्टिव प्रश्न एक भी न छूटे। और हम प्रयास कर रहे हैं कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बहुत जल्द आपके इस चैनल पर हम दें और वो आपको उस से आपको बहुत राह आसान हो जाए। तो चलिए आप हमें दीजिए ज़्यादातर की जय हिंद, जय।